भारतीय क्रिकेट टीम के उपकप्तान रोहित शर्मा बांग्लादेश के खिलाफ कोलकाता में 22 नवंबर को खेले जाने वाले भारत के पहले डे नाइट टेस्ट का हिस्सा बनने के लिए काफी उत्सुक और उत्साहित हैं। भारत अब तक डे नाइट टेस्ट प्रयोग से दूर रहा है। इसकी शुरुआत 2015 में एडिलेड में हुई थी। हालांकि शर्मा को सितंबर 2016 में इंडिया ब्लू और इंडिया रेड के बीच दलीप ट्रॉफी के फाइनल में गुलाबी गेंद से खेलने का अनुभव है।
नहीं, ये देखिए काफ़ी एक्साइटिंग होगा क्योंकि फर्स्ट टाइम हो रहा है और first time first time test match हो रहा है इंडिया में पिंक बॉल से, तो काफ़ी एक्साइटिंग होगा। मैं बाकी लड़कों का बता नहीं सकता, मैंने एक मैच दुलीप ट्रॉफी का खेला हुआ था पिंक बॉल से और अच्छा एक्सपीरियंस रहा था, काफ़ी नया एक्सपीरियंस था। तो आई थिंक ऐसा ही कुछ रहेगा हमारे लिए कोलकाता में भी। हम काफ़ी समय से वेट कर रहे थे पिंक बॉल से खेलने का, तो अभी मौका आया है पिंक बॉल से खेलने का, तो यही कहूँगा कि कोशिश करेंगे वो गेम में अच्छा परफॉर्मेंस करके जो भी हमारे 60 पॉइंट्स होंगे वो हासिल करने की कोशिश करेंगे।
हाल ही में रोहित ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज में शानदार प्रदर्शन किया था, जहां उन्होंने टेस्ट ओपनर के रूप में उन्होंने चार पारियों में पाँच सौ उनतीस रन बनाए।
देखिए, कोशिश मैं करता रहूँगा जब तक खेल रहा हूँ अच्छा करने की। हमारे लिए, मेरे लिए ख़ास करके मेरा, मैं जो कर रहा हूँ वो रुक, रुक, मतलब मैं ये नहीं देख रहा हूँ कि इतना कुछ करके मैं रुकना चाहता हूँ। हमारा जो काम ही है कि खेलते रहना और परफॉर्मेंस करते रहना, तो इस तरीके से मैं देख रहा हूँ अपना आगे का जो भी सीरीज़ अभी जो होने वाला है बांग्लादेश के साथ है, उसके बाद वेस्ट इंडीज़ है, उसके बाद फिर हम न्यूजीलैंड भी जा रहे हैं। तो धीरे धीरे अभी हमने दो सीरीज़ ख़त्म की है, अभी बांग्लादेश के बारे में सोचेंगे।
हर बार virat kohli को आराम दिए जाने के बारे में पूछने पर कहा गया कि रोहित शर्मा ने कहा कि टीम का नेतृत्व करना अपने आप में एक सम्मान की बात है, ऐसा करके वो काफी खुश हैं।
देखिए, ये, ये सब, ये सब आप सबको भी पता है, ये सब हमारे हाथ में नहीं है। आ, कैप्टन, इंडिया को कैप्टन करना चाहे वो एक मैच के लिए हो या दस मैच के लिए या सौ मैच के लिए हो, ये बहुत बड़ा ऑनर है। आ, जब हम छोटे थे हम सिर्फ सोचते थे कि टीम के लिए खेलना है, कभी ये नहीं सोचते कि टीम के लिए कैप्टन बनना है। बट आज मेरे पास वो अपॉर्चुनिटी है कि मैं आ, टीम को, टीम इंडिया को ग्राउंड पर लेकर जाऊँ और लीड करूँ उनको, तो ये बहुत बड़ा ऑनर है। आ, मैंने इसके पहले कुछ समय तक कप्तानी की है टीम की, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। तो मेरे लिए मैं ये नहीं सोचता कि यार एक सीरीज़ के लिए सिर्फ कप्तान बनाया है या दो सीरीज़ के लिए बनाया है, पूरे साल भर के लिए बनाना चाहिए, या ये सब जो, जो चीज़ मेरे हाथ में नहीं है मैं उसके बारे में नहीं सोच सकता हूँ और मैं उसके बारे में बात भी नहीं कर सकता हूँ। आई थिंक जब भी कैप्टनसी का मौका मिलता है मैं खुशी-खुशी उसको स्वीकार करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि you know एक एग्जाम्पल सेट करूँ।
बीसीसीआई के नए अध्यक्ष सौरभ गांगुली से मिलने की बात पर उन्होंने कहा।
Uh, just it was about the selection issues. Uh, we were on that day we were selecting the team. So basically, it was all about uh, you know I've met, I've known uh, Dada for so many years. Uh, we, uh, I've played with him also when I just came into the team. Uh, and then on many occasions while uh, you know he was president of CAB, he we met in Kolkata also while he was playing IPL. Uh, so you know, it was a good, it was a great time to catch up with him, uh, congratulate him about uh, this wonderful opportunity, uh, and then discuss about the selection issues. That's all. That's all was the meeting about. Yeah.